Guys, what's up? Welcome back to Mrityunjay Pandya and guys, thank you so much. Really, thank you, thank you, thank you so much for the love and support to my previous video, जिसमें मैंने आप लोगों के साथ में सॉलिड स्टेट्स नाम के चैप्टर के नोट्स शेयर किए थे। गाइस, नोट्स की लिंक पर जाने से पहले एक छोटी सी बात मेरी सुन लिया करो, उसके बाद ही आप लोग आगे बढ़ना। सो गाइस, पिछले, अ, वीडियो में जैसा मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस किया था तो बहुत सारे बच्चों के डाउट्स आ रहे थे, तो गाइस वो डाउट्स मैं क्लियर कर देता हूँ। जितने भी Class 11th के स्टूडेंट्स हैं गाइस, घबराओ मत, तुम्हारे लिए भी काम चालू है, तुम लोगों के लिए भी काम चल रहा है, तुम लोगों के लिए भी चीज़ें लेकर आऊँगा। अब वो चीज़ें क्या-क्या होंगी मैं वर्क कर रहा हूँ, मैं देखता हूँ, जितना मुझे टाइम मिलेगा मैं पक्का आपके लिए भी करूँगा। गाइज आज हम लोग बात करने वाले हैं Class 12th के स्टूडेंट्स के साथ। आप लोगों के लिए देखो यार गाइज, आज 1 नवंबर है, मैंने 14 नवंबर का प्रॉमिस किया था, लेकिन गाइज आज 1 नवंबर है और मेरे सॉलिड स्टेट्स के नोट्स के साथ साथ कल रात को बकायदा 1:30 बजे सोया हूं, आपके लिए नोट्स लिख रहा था सॉल्यूशन चैप्टर के। नोट्स तो वैसे मेरे बहुत बड़े-बड़े होते हैं, लेकिन गाइस हम लोग क्योंकि चाह रहे हैं कि आपको बिल्कुल प्रिसाइज चीज मिले, आपको बोर्ड एग्जाम में जिस चीज पर सवाल आते हैं वही सवाल पर नोट्स बनाएं। तो गाइस 4 पेज के मैंने रिवीजन नोट्स बनाए हैं। कोशिश करिए कि जितना कम कर सकूं उतना करने की कोशिश करिए। पहले आपने देखा होगा सॉलिड स्टेट्स में मुझे 6 पेजेस लगे थे, लेकिन मैंने सोचा कि नहीं, मैं आपको और बढ़िया कंटेंट दूं ताकि आपको कम टाइम में ज्यादा आउटपुट मिले। हर इंसान चाहता है कि उसको कम समय में ज्यादा आउटपुट मिले। तो गाइस मैंने पूरी कोशिश करी कि 4 पेज में कंप्रेस किया, लेकिन छोड़ा कुछ नहीं है। आप जब इन नोट्स को देखोगे तो आपको हर चीज के एग्जाम्पल, हर चीज का फॉर्मूला, हर चीज को एलेबोरेटिव फॉर्म में लिखा हुआ है। और इन नोट्स को आप लोग डाउनलोड कर लो, कलरफुल बनाने की कोशिश की है। इन नोट्स के बाद गाइज आपको मैंने 3 DPPs प्रोवाइड करी है। इनफैक्ट एक डीपीपी आप मान के चलो 4 से 6 पेज की है, दूसरी वाली भी लगभग 7-8 पेज की है। मतलब आप मान के चलो DPPs में ही कुछ आपको 45 से 60 क्वेश्चन या ज्यादा भी मिल सकते हैं, मुझे एग्जैक्टली पता नहीं है, बट आपको लगभग लगभग 60 क्वेश्चंस के आसपास इन तीनों DPPs के अंदर मिलेंगे। एक डीपीपी में अप्रोक्सीमेटली हमने 15 20 30 क्वेश्चन डाले, तो अच्छा खासा मटेरियल है गाइज ये। आपको ये डीपीपी अगर सॉल्व कर ली तो ये बहुत अच्छा मटेरियल है। और गाइज एज यूजुअल हमारा NCERT का complete solution, in text question, exercise वगैरह सब आपको प्रोवाइड करा दी है। सुंदर फॉर्मेट में, वर्ड फॉर्मेट में लिखा है, बहुत प्यारे तरीके से लिखा है, ताकि आपको एक अच्छे बुक को जब आप पढ़ते हो तो वाली फील देने की कोशिश की है। गाइज ये सब सिर्फ और सिर्फ आपके लिए हमारी Gravity Circle टीम की तरफ से। तो गाइज बदले में अब आप जाकर नोट्स डाउनलोड कर लीजिएगा, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। लेकिन गाइस बस एक ही रिक्वेस्ट, अमृता मैम के चैनल यानी हमारा जो Gravity Circle Biology channel है उसको सब्सक्राइब कर लो। वहां पर मैम आपके लिए ब्यूटीफुल बायोलॉजी के वीडियोस बना रही है। गाइस मृत्युंजय पंड्या चैनल को ग्रो करना है, इस चैनल को लेकर जाना है हर देश के बच्चे तक, हर बच्चों तक, जो मेरा सपना है। मैं आपसे बस यही डिमांड कर रहा हूं कि गाइस मेरे को कोई डोनेशन नहीं चाहिए, मेरे को कोई फीस नहीं चाहिए, बस मुझे चाहिए कि इस चैनल को बच्चे बच्चे तक पहुंचा दो यार, जिनके पास में सच में इन चीज़ों की कमी है, जो इन चीज़ों को नहीं अफोर्ड कर सकते। क्वालिटी एजुकेशन में वीडियोस तो हम लोग आपको दे ही रहे हैं Gravity Circle केमिस्ट्री के चैनल पर और बायोलॉजी के चैनल पर। इस पर मैं आप लोगों के लिए कंटेंट लेकर आ रहा हूँ, मटेरियल लेकर आ रहा हूँ। तो गाइज एटलीस्ट हमारे इन तीन चैनल को आप बच्चे बच्चे तक पहुंचाओ, शेयर करो इस चैनल को, सब्सक्राइब करवाओ, फटाफट डाउनलोड कर लो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है। And as you all know, मुझे आपके फीडबैक का इंतजार रहेगा, मुझे आपके फीडबैक चाहिए कि नोट्स कैसे लगे, DPPs कैसी है एंड NCERT सॉल्यूशन कैसे है। एंड गाइज अगर इसमें कोई टाइपिंग एरर होता है, कोई मिस्टेक होती है, तो गाइज आप लोग प्लीज मुझे कमेंट में लिखकर बताएं, या हमारा जो ईमेल एड्रेस है gravitycirclemhow@gmail.com, उस पर लिख के आप मुझे मेल में बता सकते हो, ताकि हम उसको जल्दी से सुधार लें। तो that's all, bye bye, enjoy the notes of chapter 2 solution. Bye bye, all the best, have a great day मेरे प्यारे बच्चों।